कभी कभी मेरे साथ ऐसा होता है कि मुझे अचानक से मीठा खाने का मन करता है। ऐसे जनरली मैं ज़्यादा मीठा नहीं पसंद करती, घर में अगर कुछ भी मीठा बनाती भी हूँ तब भी मैं नहीं खाती क्योंकि मुझे नहीं अच्छा लगता ज़्यादा मीठा। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि मुझे बहुत मीठा खाने का मन करता है, तब ज़्यादा मीठा चीज़ें मुझे पसंद नहीं है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना कुछ हल्का फुल्का सा बना लिया जाए जो कम मीठा हो और खाने में भी टेस्टी लगे। तो इसलिए आज मैंने बनाया है bread malai toast, जो बहुत जल्दी बहुत आसान तरीके से बन के तैयार हो जाता है। तो आप भी इसे एक बार अगर आप कम मीठा पसंद करते हैं या फिर आपको अचानक से कभी क्रेविंग होती है कि मीठा खाना है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए बनाते हैं। आज मैं लेके आई हूँ ब्रेड की बहुत ही आसान सी स्वीट की रेसिपी, जो बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने दो ब्रेड ले लिए हैं और इसके जो साइड है वो काट लेंगे। आप अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार आप ज़्यादा कम कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सिर्फ एक ही बना रही हूँ। आप ये एक बार मिठाई ज़रूर ट्राई करें, देखिएगा आप अगर एक बार खा लेंगे तो आप बार बार इसे बना के खाएंगे, इतनी जल्दी ये बन के तैयार हो जाती है मिनटों में। तो यहाँ पे मैंने इसकी साइड को काट लिया है। अब हम इस पे एक ब्रेड ले लेंगे और इसके बीच में हम लगा लेंगे बटर। बटर या फिर घी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बटर को पिघला लिया था। एक स्लाइस पे हमने ब्रेड बटर लगा लिया है। अब इसके ऊपर से हमें दूसरी स्लाइस को रख देना है, इस तरीके से चिपका देना है। अब हमें इसे हल्का सा सेक लेना है जिससे कि क्रिस्पी हो जाए ये हमारा ब्रेड। दोनों तरफ से हल्का सा लाल कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने तवे को गर्म कर लिया है और बिना तेल घी किसी भी चीज़ के ऐसे ही हमें इसे सेक लेना है जिससे कि ये थोड़ा सा क्रंची हो जाए। बहुत ज़्यादा देर नहीं लगेगी, थोड़ी देर में ही ये सिक जाएगा। दोनों तरफ से ब्रेड सिक गया है, मैंने इसे निकाल लिया है। अब इसके ऊपर से हम लगा देंगे ये घर की जो फ्रेश मलाई होती है दूध के ऊपर जो जमती है उसे लगा लेना है। अच्छे से इसे फैला देंगे। ये आप जरूर ट्राई करें। मेरा बेटा जब भी देखता तो बोलता मम्मा आप इसका क्या करोगी, तो मैं या तो घी निकालती या फिर इसे खीर वगैरह कभी बनाती हूँ तो उसमें डाल देती हूँ, गाजर का हलवा बनाने में भी यूज़ कर लेती हूँ। तो आज मैंने सोचा कि कुछ दूसरा ट्राई किया जाए, तो इसलिए इसे मैंने इस ब्रेड पे लगा लिया है। अच्छे से फैला ले जिससे कि हर तरफ से ये जो है मलाई आपका लग जाए।
ये मैंने अच्छे से फैला लिया है। अब इसके ऊपर से हम थोड़ा सा चीनी छिड़क लेंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से ज़्यादा कम चीनी कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा, क्योंकि मैं बहुत मीठा कम खाती हूँ, मेरे घर में और दोनों जो हैं वो बहुत मीठा खाते हैं, लेकिन मुझे उतना मीठा नहीं पसंद है, लेकिन ये रेसिपी मुझे बहुत पसंद है। ये मैंने चीनी छिड़क लिया। अब इसके ऊपर से हम थोड़ा सा डाल देंगे इलायची पाउडर। आप अपने टेस्ट के हिसाब से यहाँ पे आप ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। ये हमारा bread malai toast बनके तैयार हो गया। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, मुझे बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।